Hello friends, Madhvi Academy 2.0 का स्वागत है। तो मैंने आपको present tense में पार्ट वन में सिंपल और पार्ट टू में निगेटिव करवा दिया था। आज ले रहे हैं इसका पार्ट थर्ड। इसमें आपको क्या से स्टार्ट होने वाले interrogative tense कैसे बनाते हैं ये कर लेंगे। उसके बाद मिडिल में जो आते हैं ना, क्या कब कैसे, अगर बीच में आ जाए तो कैसे बनाएंगे, ये कर लेंगे हम लास्ट पार्ट में। आपको एक एक रूल एक ही वीडियो में बता दूँ जिससे कि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए और आप भूलो ना। सबसे पहले इसका रूल देख लेते हैं। सबसे पहले do does बाहर आएगा। कोई भी अगर टेंस क्या से स्टार्ट होता है तो जो उसकी हेल्पिंग वर्ब होती है वो आपकी बाहर आएगी। तो इसमें ये ताती मैंने आपको पहचान बताई थी, अगर आपने वो वीडियो ना देखे हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करके देख लीजिए। और अलग अलग प्लेलिस्ट भी बना दी गई है, उस पर जाके देख सकते हैं। तो आपको दोनों बाहर नहीं लेने हैं, अगर एक वचन होगा तो डज बाहर आएगा और आपका बहुवचन होगा तो डू आएगा। सिंगुलर में डज बाहर करना है, प्लूरल में डू। ये मैं आपको बता चुकी हूँ, ही सी इट ये सब आपका सिंगुलर होते हैं और आई you we दे ये चार प्लूरल। और इसके अलावा में ते लग जाता ना, ते हो तो आपका प्लूरल हो गया, ता है तो आपका सिंगुलर, ऐसे पहचान सकते हो। फिर आपको सब्जेक्ट लगाना है। उसके बाद यहाँ पे हेल्पिंग रहे नहीं है, यहाँ पे मेन वर्ब जो हमारी ये जिसमें ता लगा है ये सब वर्ब आ जाएगी, ठीक है। सब्जेक्ट के बाद ये हमारा सब्जेक्ट है, ये वर्ब है। उसके बाद हम क्या लेते हैं, ऑब्जेक्ट, जो भी हमारा बचता है ऑब्जेक्ट आएगा। उसके बाद और भी कुछ बचे तो वो लास्ट में ले लेंगे। क्लियर। अब देख लेते हैं एग्जाम्पल किस तरह से करना है। फर्स्ट है क्या हुआ है तुम्हें जानता है, तो सबसे पहले आप ये देखो सिंगुलर प्लूरल, तो ही हमारा सिंगुलर है ना, जानता जानती होता तो सी ले लेते हैं, तो सिंगुलर तो हम सबसे पहले डज बाहर करेंगे। और आपको क्वेश्चन मार्क जरूरी यूज करना है, हिंदी इंग्लिश दोनों में आता है। और फर्स्ट वर्ड कैपिटल का ध्यान रखा करो, ठीक है। तो डज, उसके बाद ही, ये हमारा फॉलो हो गया सब्जेक्ट तक। अब यहाँ पे ये वर्ब, वर्ब कौन सी है, जानता, तो नो ले लेंगे, तुम्हें तो you. Clear, इस तरह से कर सकते हैं। क्या मैं तुम्हें जानता हूँ तो do I know you, क्या वे तुम्हें जानते तो do they know you, इस तरह से बना लेते हैं। क्या वे सच बोलते हैं, बोलते तो ये प्लूरल हो गया, बहुत सारे हैं ना, वैसे भी बे से आप पहचान सकते हो। तो क्या आएगा बाहर, do they, subject ले लिया। अब आपकी ये वर्ब आ जाएगी, सच बोलना। सच बोलने में टेला नहीं है, झूठ बोलने में आता टेला लाई, ठीक है। सच बोलने में क्या आएगा, स्पीक ट्रुथ, इस तरह से S P E A K, speak truth, ठीक है। ये आपका करेक्ट कर लेना यहाँ पे। तो do they speak truth, सच बोलने का ये आएगा। झूठ बोलना होता तो यहाँ पे टला लाया चल जाता। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, क्या हम शहर में रहते हैं? तो ये भी प्लूरल है बी और रहते ते से समझ जाओ। तो क्या बाहर आएगा? डू, फिर सब्जेक्ट ले लो वी, फिर आपकी मेन वर्ब हमारी है रहना, तो लिव, और ऑब्जेक्ट आएगा शहर में, ये बीच वाला सबसे लास्ट में, तो क्या ले लेंगे? मैं के लिए इन, शहर की सिटी, गांव में होता तो विलेज कर देते, ठीक है, इस तरह से बना लेते हैं। क्या सीता अपने कपड़े धोती है? तो सीता नाम कोई भी होता तो सिंगुलर होता है, तो डज बाहर आएगा, सीता धोने की वॉश, अपने के लिए मैं आपको बता ही चुकी हूँ, बॉय ही होता तो हिज, सी है तो हर, आई होता तो माई, इस तरह से बना लेते हैं। तो सीता लड़की है तो अपने की क्या आएगी? हर क्लोथ्स, ठीक है, इस तरह से बना लेते हैं। लास्ट देख लेते हैं, क्या अध्यापक तुम्हें पढ़ाते हैं? यहाँ पे ये स्पीक इट होता है, ठीक है। क्या अध्यापक तुम्हें पढ़ाते हैं? तो बहुत सारे हैं पढ़ाते, मतलब बहुत सारे टीचर्स की बात हो रही है, तो डू आ जाएगा। तो डू टीचर्स, पढ़ाने और पढ़ने में डिफरेंस है, तो आपको पढ़ाने की स्पेलिंग क्या लगानी? टीच, और खुद पढ़ते हैं तो रीड। तो टीच तुम्हें पढ़ाते हैं तो यू कर देंगे, उसे पढ़ाते तो हिम कर देते। इस तरह से आप हजारों वर्ड बना सकते हो क्या से स्टार्ट होने वाले प्रेजेंट में। अब उसके बाद ये मैंने आपको सिक्स और सेवन होमवर्क में दिया, अगर आपको समझ में आ गया तो इनका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे देना, और वीडियो जितना हो सके शेयर और कर दीजिए बहुत, जिससे और बच्चों की हेल्प हो। और चैनल को सब्सक्राइब करिए, इससे आपको इंग्लिश साइंस के प्रॉपर वीडियो टाइम से मिलते रहें। और बाकी एक पार्ट और ले लेंगे, इसमें मिडिल में आने वाले किस तरह से कर लेते हैं। Clear? Thank you so much.